इस वीडियो में हम construct the minimum bitwise array one और टू इन दोनों प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे। दोनों ही प्रॉब्लम्स में सिर्फ कॉन्स्ट्रेंट्स का फर्क है। वन में कॉन्स्ट्रेंट्स थोड़े लाइट है, टू में हैवी है। तो हम टू के कॉन्स्ट्रेंट्स के अकॉर्डिंग अपने सॉल्यूशन को देखेंगे और वो वन पर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। इस प्रॉब्लम में हमें एक एरे नम्स दिया हुआ है जिसमें एन प्राइम इंटीजर्स है। हमें करना क्या है, एक एरे आंसर बनाना है सेम लेंथ एन का, such that for each index I, हर एक इंडेक्स के लिए bitwise or of answer of I and answer of I plus one, जो भी हम आंसर में आईथ इंडेक्स पर वैल्यू रखेंगे वो और उसका प्लस वन, इनका जब और लेंगे तो वो नम्स आई इसके इक्वल होना चाहिए। That is answer of I और answer of I plus one ये नम्स आई के इक्वल होना चाहिए। ये और क्या है, बिटवाइज और। उसके साथ हमें जो भी मिनिमम वैल्यू, मान लो मल्टीपल वैल्यू इस चीज को सेटिस्फाई करती हो, तो हमें जो भी आंसर आई की मिनिमम वैल्यू सेटिस्फाई करेगी वो अपने रिजल्टिंग एरे में रखनी है। और अगर ऐसा पॉसिबल नहीं है तो हमें आंसर आई पर माइनस वन रखना है। जैसे हमें यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है two three five seven, two के लिए हमारा क्या है, कोई भी ऐसा आंसर आई सेटिस्फाई नहीं करता कि आंसर आई और आंसर आई प्लस वन इसको करें तो टू आ जाए, कोई भी नहीं करता, तो हमें माइनस वन स्टोर करना है। थ्री के लिए क्या है, वन, वन और टू ये करेंगे तो हमारा थ्री आएगा, इसलिए वन। फाइव के लिए क्या है, फोर और फाइव ये करेंगे तो हमारा फाइव आएगा, इसलिए यहाँ पर फोर आ रहा है। और सेवन के लिए क्या है, थ्री और फोर करेंगे तो हमारा सेवन आ जाएगा, इसलिए थ्री आ रहा है। तो इस तरह से हमें आंसर एरे को कंस्ट्रक्ट करना है और रिटर्न करना है। हमारे कॉन्स्ट्रेंट्स क्या है कि हमारे नंबर की लेंथ हंड्रेड तक, हमारे एरे का साइज हंड्रेड तक हो सकता है और हर एक नम्स ऑफ आई ये टेन रेज़ पावर नाइन तक हो सकता है। अगर ये हमारा छोटा होता तब तो हम क्या कर सकते थे, सिंपली हर एक को ट्राई कर लेते। इससे जो भी छोटी वैल्यू है, मान लो ये वैल्यू हंड्रेड तक होती तो जीरो से लेकर नाइन्टी नाइन यहाँ तक हम हर एक वैल्यू को ट्राई कर लेते और जिस मिनिमम वैल्यू पर ये सेटिस्फाई करता हम वो स्टोर कर लेते। लेकिन टेन टू नाइन काफ़ी बड़ा है, तो अगर टेन टू नाइन तक जाएंगे तो हमारा टाइम आउट मार जाएगा, तो हमें एक एफिशिएंट वे सोचना पड़ेगा। अब हमारा और क्या है, बिटवाइज, बिटवाइज ऑपरेशन है, तो हमें बिटवाइज के वे में थिंक करना पड़ेगा। अब हम बिटवाइज की कुछ प्रॉपर्टी को समझते हैं। हमें अल्टीमेटली करना क्या है, आंसर जो भी हम आईथ पोजीशन पर रखेंगे उसको मैं कैंडिडेट कह रहा हूँ, और कैंडिडेट प्लस वन, इन दोनों का और अगर हमारे नम्स आई के इक्वल आता है तो हमें स्टोर करना है और ऐसे मिनिमम वैल्यू स्टोर करनी है। तो पहले हम इस प्लस वन इसका इफेक्ट समझने की कोशिश करते हैं कि अगर किसी चीज में जैसे कैंडिडेट में हम प्लस वन ऐड कर रहे हैं तो इसका हमारी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन में क्या फर्क पड़ता है। तो उसके लिए मान लो मैंने यहाँ पर एक बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ली वन वन जीरो वन, इसमें मैं वन ऐड कर रहा हूँ तो मेरा क्या आया, यहाँ पर जीरो आ जाएगा, फिर यहाँ पर वन, फिर वन वन। मेरा जो लास्ट जीरो था वो वन में कन्वर्ट हो गया और इस जीरो के बाद जो वन थे वो सारे जीरो में कन्वर्ट हो गए। सिमिलरली वन जीरो वन वन ये ली, इसमें वन ऐड करूंगा तो यहाँ पर जीरो आ गया, फिर मेरा वन यहाँ पर कैरी आएगा, वन वन का जीरो यहाँ पर वन कैरी हो जाएगा, और फिर वन और zero one, one zero one, मेरा वन वन जीरो जीरो। अगेन जो मेरा राइट मोस्ट जीरो था वो वन में कन्वर्ट हो गया, इसके बाद के सारे वन जीरो में कन्वर्ट हो गए। ये प्रॉपर्टी आप देखोगे हर बार रिपीट होगी। जैसे यहाँ पर मेरा क्या है, यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर सारे वन है, तो जब मैं इसमें वन ऐड करूंगा तो ये सारे वंस मेरे जीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे और राइट मोस्ट जीरो मेरा वन में कन्वर्ट हो जाएगा। एक और एग्जाम्पल लूँ, वन जीरो जीरो वन, इसमें वन ऐड करूंगा तो ये वाला वन मेरा जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा और जो राइट मोस्ट जीरो है ये वन में कन्वर्ट हो जाएगा, बाकी सारे बिट्स एज it is रह जाएंगे। तो वन का ऐड करने का इफेक्ट क्या होता है कि जो हमारा राइट मोस्ट जीरो होता है वो वन में कन्वर्ट हो जाता है और बाकी सारे जीरो में कन्वर्ट हो जाते हैं, उसके बाद वाले वंस जीरो में कन्वर्ट हो जाते हैं। यानी कि हमारा एक एक्स्ट्रा बिट, ये जो एक एक्स्ट्रा जीरो था ये वन में कन्वर्ट हो जाता है और केवल एक ही जीरो वन में कन्वर्ट होता है, उसके अलावा कोई भी जीरो वन में कन्वर्ट नहीं होते। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमारा केवल एक एक्स्ट्रा बिट सेट हो रहा है। जैसे अब अगर मैं इसको कैंडिडेट मानूं, इसका और करूं, पहले मैंने इसमें वन ऐड कर दिया, उसके बाद जो नंबर आया मुझे उन दोनों का और करना है, कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन, तो ये मेरा कैंडिडेट था मान लो, फिर मैंने कैंडिडेट प्लस वन बनाया तो ये मेरा ये बनेगा। अब जब मैं इन दोनों का और लूंगा, ये मेरा कैंडिडेट था, इन दोनों का और लिया, तो मेरा हो क्या रहा है, ये वाला जो बिट था ये मेरा बिट एडिशनल वन हो जा रहा है, ये वाला बिट मेरा एडिशनल वन हो जाएगा, ये वाला बिट मेरा वन हो जाएगा। और इसमें अगर देखूं जो मेरा बिट वन सेट हुआ था, यहाँ पर ये मेरा जीरो था, ये वन सेट हुआ था, तो ये वाला बिट मेरा सेट हो जाएगा। वन जीरो जीरो वन था तो एक जीरो मेरा वन, ये सेट हो जाएगा। तो मेरे वन को ऐड करने का इफेक्ट क्या है कि मेरा एक राइट मोस्ट जीरो वन में कन्वर्ट हो रहा है और केवल एक ही जीरो वन में कन्वर्ट हो रहा है, उसके अलावा कोई भी जीरो वन में कन्वर्ट नहीं हो रहा। तो जब भी मैं कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन लूंगा, इनका और लूंगा, तो एटमोस्ट मेरा कैंडिडेट में जितने जीरोज होंगे उनमें से कोई एक जीरो मेरा वन में कन्वर्ट होगा, एक से ज्यादा मेरा सेट बिट ऐड नहीं होगा। इसमें दो सेट बिट थे तो यहाँ पर मेरे तीन हो गए, यहाँ पर मेरे तीन थे तो चार हो गए, तीन थे तो चार हो गए, तीन थे तो चार हो गए। हमेशा मेरा जो भी candidate number of set bits होंगे उसमें एक का ही एडिशन होगा मैक्सिमम, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। इस चीज का हम यूज कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मान लो मैं एक नंबर लेता हूं इलेवन, इसके बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होगी वन जीरो वन वन। इसके लिए मुझे फाइंड आउट करना है कि क्या आंसर होगा। तो मुझे पता है कि जब मैं कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन करूंगा तो जो भी मेरा कैंडिडेट होगा उसमें केवल एक एक्स्ट्रा बिट सेट होगा। तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं वन बाय वन इसमें से एक वन को अनसेट कर दूं। जैसे इस वन को अनसेट करूंगा तो मेरा जीरो जीरो वन वन ये बनेगा। अगर मैं इस वन को अनसेट करूंगा तो वन जीरो जीरो वन बनेगा।
इस वन को अनसेट करूंगा तो मेरा वन जीरो वन जीरो ये बनेगा। तो ये सारे मेरे पॉसिबल कैंडिडेट हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि हमें क्या चाहिए था कि हमारा कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन ये हमारा नम्स जो हमारा ये है इसके इक्वल होना चाहिए, ये चाहिए था। तो जो मेरा नम्स था मैं इसमें से एक एक बिट को अनसेट करता जा रहा हूँ। जैसे इसको अनसेट किया तो ये नंबर बना, इसको किया तो ये बना, इसको किया तो ये बना। इनको मैं मान लेता हूँ कि ये मेरे पॉसिबल सी कैंडिडेट हो सकते हैं। फिर मैं चेक कर लूंगा कि मेरा कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन, क्योंकि प्लस वन से मेरा एक बिट सेट हो सकता है और मैंने नम्स में से एक एक बिट को अनसेट किया है, तो पॉसिबिलिटी है कि जब मैं इसे प्लस वन करके और लूं तो मेरा नम के इक्वल आ जाए और मेरा पॉसिबल आंसर हो सकता है। तो मैं इसमें प्लस वन करता हूँ, इसमें प्लस वन करूंगा तो क्या होगा मेरा, ये सारे वन जीरो में कन्वर्ट हो जाएंगे, ये वाला जीरो वन में कन्वर्ट हो जाएगा। हमारा जो भी राइट मोस्ट जीरो होगा वो वन हो जाएगा और उसके बाद वाले सारे वन जीरो हो जाएंगे। तो जब इसमें करूंगा तो ये बन जाएगा, इसमें करूंगा तो ये बन जाएगा। फिर जब मैं और लूंगा, जब मैं इन दोनों का और ले रहा हूं तो मेरा ये बन रहा है, क्या ये मेरा नम्स के इक्वल है? नहीं है, तो ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। ये मेरा इक्वल है, yes, one zero one one, one zero one one, ये इक्वल है, तो ये पॉसिबल आंसर हो सकता है। ये भी मेरा इक्वल है, ये भी पॉसिबल आंसर हो सकता है। तो मेरे ये और ये, ये दो पॉसिबल आंसर हो सकते हैं। इसमें से मैं कौन सा कंसिडर करूंगा? जो भी मेरा मिनिमम होगा। ये मेरा कितना है? फाइव है। ये मेरा कितना है? सिक्स है। मिनिमम कौन सा है? फाइव है। तो इसके लिए मेरा आंसर क्या हो जाएगा? फाइव। और मुझे, क्योंकि मैं एमएसबी पहले यहाँ से अनसेट कर रहा हूँ, फिर यहाँ से अनसेट कर रहा हूँ, फिर आगे इस तरह से बढ़ रहा हूँ, तो हमेशा जिस भी फर्स्ट पोजीशन पर मेरा आंसर आएगा, जैसे यहाँ पर आंसर आ गया, वो ही मेरा मिनिमम होगा। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूँ मेरी टू की पावर कम होती जा रही है। तो फर्स्ट जब मेरे अनसेट बिट पर आंसर आएगा वही मेरा सबसे छोटा नंबर निकलेगा। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पर मेरा इस बिट को अनसेट करने से आंसर आ गया, ये फाइव था, उसके बाद कर रहा हूँ तो मेरा सिक्स बन रहा है। तो फर्स्ट पार्ट पर ही मैं स्टॉप कर सकता हूँ, या फिर मैं कंटिन्यू करता जाऊं और मिनिमम वैल्यू को स्टोर करता जाऊं। एक बार हम इस पूरे प्रोसेस को दोबारा देखते हैं। हमें करना क्या था कि हमारा कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन ये हमारा नम्स ऑफ आई इसके इक्वल आना चाहिए। तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने बिट की प्रॉपर्टीज को ऑब्जर्व किया। हमें प्लस वन ऐड करना है तो प्लस वन ऐड करने का इफेक्ट देखा कि क्या होता है। हमारा राइट मोस्ट जीरो वन में कन्वर्ट हो जाता है, उसके बाद वाले वंस जीरो में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये हमने मल्टीपल एग्जांपल्स के साथ देखा कि हर बार ऐसा होता है, हमारा जो राइट मोस्ट जीरो है वो वन में कन्वर्ट हो जाता है और केवल राइट मोस्ट जीरो ही वन में कन्वर्ट होता है, उसके अलावा कोई भी जीरो वन में कन्वर्ट नहीं होता। इस वजह से जब हम कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन, ये और इसका प्लस वन, इन दोनों का जब हम और करते हैं तो हमारा केवल एक एक्स्ट्रा बिट सेट होता है, एक से ज्यादा एक्स्ट्रा बिट सेट नहीं होता। इसका हमने यूज कैसे किया, हमने नम्स आई में से एक एक करके एक एक बिट को अनसेट करना शुरू किया, एमएसबी से एलएसबी तक गए और एक एक बिट को अनसेट करना शुरू किया और उसको पॉसिबल कैंडिडेट मान लिया कि वो हमारा एक पॉसिबल कैंडिडेट हो सकता है, क्योंकि कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन करने से हमारा एक बिट सेट होता है। तो जो हमने अनसेट किया अगर वही बिट सेट हो गया तो हमारा नम्स आई के इक्वल हो जाएगा और हमारा पॉसिबल आंसर हो सकता है। तो हमने इसका यूज इस तरह से किया कि नम्स आई में से एक एक करके बिट को अनसेट करना शुरू किया, उसको पॉसिबल कैंडिडेट माना और हमारी जो कंडीशन थी उसको चेक किया कि वो हमारा अगर नम्स आई के इक्वल आ रहा है तो ये हमारा पॉसिबल आंसर हो सकता है। और उसके अलावा हम एक चीज़ क्या कर सकते हैं, क्योंकि हम एमएसबी से एलएसबी की तरफ जा रहे हैं तो जो भी फर्स्ट बिट को अनसेट करके हमारा आंसर आ जाएगा वही हमारा मिनिमम होगा। इससे हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी, एक तो हम हर एक नंबर पर लूप लगाएंगे, हमें हर एक नंबर के लिए आंसर चाहिए, हर एक नंबर पर लूप लगाएंगे। उसके बाद हर एक नंबर के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम एक एक करके बिट को अनसेट कर रहे हैं। हमारा मैक्सिमम नंबर कितना हो सकता है, टेन रेस्ट पावर नाइन, यानी कि उसमें maximum two raised power thirty, thirty one bits को हमें चेक करना पड़ेगा। ये कितना है, two raised power zero, two raised power one, two raised power two, two raised power three, up to up to अगर मैं टू रेस्ट पावर थर्टी को चेक कर लूँ, यानी कि मैंने टेन रेस्ट पावर नाइन यहाँ तक के नंबर्स को चेक कर लिया, तो मुझे केवल इंटरनल में थर्टी वन साइज का लूप लगाना है। तो मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी एन इंटू थर्टी वन, जो कि एक्सेप्टेबल होगी क्योंकि एन मेरा हंड्रेड है केवल और thirty one ten raised power three इतने तक ही जाएगी। एक बार हम इसका कोड देख लेते हैं। कोड में हमें वेक्टर ऑफ इंट ये रिटर्न करना था, तो इस टाइप का हमने एक आंसर वेरिएबल ले लिया जिसके अंदर हम हर एक नंबर के लिए अपने आंसर को स्टोर करेंगे। फिर हमें हर एक नंबर के लिए आंसर फाइंड आउट करना था, तो हमने हर एक नंबर के लिए लूप लगाया। उसके अंदर हर एक नंबर का आंसर हम कैसे फाइंड आउट कर रहे थे, हर बार एक बिट को अनसेट करके। हमारा टू रेस्ट पावर थर्टी ये टेन रेस्ट पावर नाइन से बड़ा होता है, तो हमें थर्टी वन बिट्स, थर्टी से लेकर जीरो, एम एस बी हमारा थर्टी बिट हुआ और एल एस बी हमारा जीरो बिट हुआ। हर एक बिट को हमें चेक करना है। करना क्या है, सबसे पहले देखना है कि अगर वहां पर बिट सेट है, I S bit हमारा अगर सेट है तो उसको हमें अनसेट करना है और वो हमारा एक पॉसिबल कैंडिडेट हो गया। फिर कैंडिडेट और कैंडिडेट प्लस वन इसका और लेना है और हमें देखना है अगर ये नंबर के इक्वल है तो ये हमारा एक आंसर हो सकता है। और क्योंकि हम M S B to L S B जा रहे हैं तो जिस भी फर्स्ट टाइम हमें आंसर मिलेगा वही हमारा लोएस्ट आंसर होगा, तो उसे हम अपने आंसर में स्टोर कर लेंगे और फ्लैग को ट्रू करके ब्रेक कर देंगे। इसका यूज क्या है फ्लैग का, कि अगर हमारे इस पूरे लूप में हमारी ये कंडीशन कभी भी सेटिस्फाई नहीं हुई तो हमें आंसर में माइनस वन स्टोर करना है। तो हम यहाँ पर वही चेक कर लेंगे कि अगर हमारा फ्लैग फॉल्स है, ये कंडीशन कभी भी ट्रू नहीं है इस नंबर के लिए, तो हमें माइनस वन को स्टोर करना है। तो इस तरह से हर एक नंबर के लिए हमारा आंसर कैलकुलेट हो जाएगा और लास्ट में उसे रिटर्न कर देंगे। तो यहाँ पर हमने नंबर के लिए लूप लगाया एन, यहाँ पर हमने थर्टी वन साइज का लूप लगाया, तो एन इंटू थर्टी वन ये हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ गई। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमने कोई भी एडिशनल स्पेस नहीं लिया, केवल आंसर को स्टोर करने के लिए स्पेस लिया है जिसको हम इग्नोर कर सकते हैं। तो हमारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी order of one. Thank you guys.